इंडिया का ना बदन कर था जाएगा। देखिए मेरे को पास कोई अधिकारिक सूचना नहीं है, इस बारे में कि ऐसा वो करने जा रहे हैं। लेकिन जैसा आप लोग बता रहे हैं, ऐसी उड़ती उड़ती हवा सुनी हैं, ऐसा क्यों किया जा रहा है, ऐसा कहा जा रहा है, इसलिए किया जा रहा है, क्योंकि इंडिया नाम का कई सारी पार्टियों का एक एलाइंस बनाएं, जिसका नाम इंडिया है, तो अगर किसी पार्टियों का एलाइंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देँगे देश तो 140 क्रूर लोगों का है किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है कल मान लीजिए इस इंडिया एलाइंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देंगे फिर क्या भारत का नाम बीजे भी रखेंगे या भारत का नाम फिर क्या रखेंगे मालो इंडिया एलाइंस ने कल एक मीटिंग करके अपना नाम इंडिया से बदल के भारत रख लिया तो क्या ये फिर भारत का नाम भारत बदल देंगे ये क् केवल बदल के रखा जा रहा है क्योंकि इंडिया इंडिया अलाइंस बन गया और बीजे पी को ये लग रहा है कि थोड़े बहुत चार वोट इनके कम Ó जाएंगे इंडिया इंस मन्ने से तो वोट कम हो जाएंगे इसलिए भारत का ना म मदद दो. यह तो देश के साथ घड़्धारी है ऐसा लगता है कि देखिए इंडिया एलाइन्स का के लिए जो इनका रेस्पॉंस है उससे लगता है कि बहुत जादा बॉखलाई हु है। जस दिन इंडिया alliance एदा उस दिने उन्होंने एक शगूफा छोड़ दिया one nation one election करेंगे divert करने के लिए attention one nation one election कैसे कर सकते है one nation one election से जनता को क्या फाइदा है मतलब मैं अगर आपको कौँ one nation one election करेंगे कोई फाइदा होगा आपको आपके परिवार को कोई फाइदा होगा बच्चों को कोई फाइदा होगा कोई महंगाई कम हो जाएगी बेरोजगारी कम हो जाएगी one nation one election का बस एक ही फाइदा है अभी यह इनको हर छे-छे महीने में जनता के बीच में जाके जनता के कुछ काम करने पड़ते हैं फिर यह पान साल में एक बार शकल दिखाएंगे पांच साल पूरी दुनिया घुमेंगे फिर पांच साल में एक बार शकल दिखाने आएंगे मैं चैलेंज करता हूँ अगर one nation one election हो गया तो अगले चुनाव के पहले पांच हजार रुपे का सिलेंडर मिलेगा और अगली बार फिर यह पांच हजार सिलेंडर करके और कहेंगे दो सो रुपे कम कर दिये सिलेंडर के तो यह बेसिकलिए काम नहीं करना चाहते हैं पांच साल काम नहीं करना चाहते हैं पांच साल मटर गश्टी करेंगे और फिर पर कहींगे कि अब